और इसमें भगवान बुद्ध के प्रती हम दोनों ही देशों के आस्ता उनके प्रती असीम स्रधा हमें एक सुत्र में जोडती है एक परिवार का सदस्य बनाती है भाई और बहनों बुद्ध मानवता के सामोहिक बोध का आउतर है बुद्ध बोध भी है और बुद्ध शोद भी है बुद्ध विचार भी है और बुद्ध समस्कार भी है बुद्ध इसलिए भी सेस हैं कि उन्होंने केवल उपदेश नहीं दिये बलकि उन्होंने मानवता को ग्यान की अनुभूती करवाई उन्होंने महान वैपरवसाली राच्य और चरम सुक्स विधाओं को त्यागने का साहस किया निच्चित रूप से उनका जन्दमा किसी साधारन बालक के रूप में नहीं हुआ था लेकिन उन्होंने हमें ये हसास करवाया कि प्राप्ति से भी ज्यादा महत्वा त्याग का होता है त्याग से ही प्राप्ति पुन्ण होती है इसलिए वो जंगलों में वीचरे उन्होंने तब किया शोध किया उस आत्मसोध के बाद जब वो ग्यान के सिखर तक पहुँचे तो भी उन्होंने किसी चमतकार से लोगों को का कल्यान करने का दावा कभी नहीं किया बलकि भगवान बुद्ध ने हमें वो रास्ता बताया जो उन्होंने खुद जीया था उन्होंने हमें मंत्र दिया था अप्पदीपो भव भिखवे अप्पदीपो भव भिखवे परिक्ष भिख्षवो ग्राहम मदबचो नतू गौरवाद अर्थात अपना दीपक स्वयम बनो मेरे बचनों को भी मेरे प्रती आदर के कारण ग्रहन मत करो बलकि उनका परिक्षण करके उन्हें आत्मसाथ करो तात्यों बगवान बुद्ध से जुड़ा एक और विशय है जिसका मैं आज जरूर जिक्र करना चाहता हूं वैशाग प्रणिवा का दिन लुम्मिनी में सिधार के रुपे बुद्ध का जन्म हुआ इसी दिन बहुद गया मैं वो बहुद प्राप्त करके भगवान बुद्ध बने और इसी दिन कुशी नगर में उनका महा परिनिर्वान हुआ एक ही ती थी एक ही वैशाग पुर्णिवा पर भगवान बुद्ध की जीवन ग्यात्रा के ये पढ़ाओ केवल संयोग मात्र नहीं था इसमें बुद्धत्व का वो दार्षनिक संदेश भी है जिसमें जीवन ग्यान और निर्वान तीनों एक साथ है तीनों एक साथ जुड़े हैं यही मानिविये जीवन की पुर्णता है और संबता है इसी लिए भगवान बुद्ध ने पुर्णिमा की इस प्रवित्र तीथी को चुना होगा जब हम मानिविये जीवन को इस पुर्णता में देखने लगते हैं तो विभाजन और भेदभाव के लिए कोई जगह नहीं बचती तब हम खुद ही वसुध है कुटुम गम की उस भावणा को जीने लगते हैं जो सरवे भवंतु सुगिन से लेकर भवतु सब्वमंगलम भवतु सब्वमंगलम के बुद्ध उपदेश तक जलगती हैं इसलिए भवल गौलिक सीमाओं से उपर उठकर बुद्ध हर किसी के हैं हर किसी के लिए हैं साथ क्यों भगवान बुद्ध के साथ मेरा एक और समन्द भी है जिसमें अद्वूत संयोग भी है और जो बहुत सूखद भी है जिस स्थान पर मेरा जन्म हुआ गुजरात का वड़नगर वहां सद्यों पहले बहुत सिक्षा का बहुत बड़ा केंद्र था आज भी वहां प्राचीन आउशेस निकल रहे हैं जिनके समरक्षन का काम जारी है और हम तो जानते हैं हिंदुस्तान में कई नगर ऐसे हैं कई शहर के स्थान ऐसे हैं जिसको लोग बड़े गर्व के साथ उस राज्य के काशी के रुप में जानते हैं भारत के विशेस्ता रही है और इसलिए काशी के समीप सारनाथ में मेरी आत्मियता आप भी जानते हैं भारत में सारनाथ बोध गया और कुशी नगर से नेकर नेपाल में लुब्मिनी तक ये पवितर स्थान हमारी सांजी विरासत और सांजे मुल्यों का प्रतीख है हमें इस विरासत तो साथ मिलकर विक्षित करना है और आगे सम्रिद भी करना है अभी हम दोनों देशों के प्रदान मंत्रियों ने यहां इंडिया इंटरनेस्टल सेंटर फ़र बुद्धिस कल्चर और हरिटेज का शिलान्याद भी किया है इसका निर्मान International Buddhist Confederation of India द्वारख किया जाएगा हमारे सयोग के इस दसकों पुनाने सपने को साकार करने में प्रधान मंत्री देवबाजी ने उनका अहम योगदान है लुम्बिनी डेवलप्मेंट ट्रस्ट के देख्चे रुप में उन्होंने International Buddhist Confederation को इसके लिए जमीन देने का निर्ड़े लिया था और अब इस प्रोजेक को पुरा करने में भी उनकी और से पुरा सयोग किया जा रहा है इसके लिए हम सभी रदय से उनके आभारी हैं मुझे खुसी है कि नेपाल सरकार बुद्ध सरकीट और लुम्बिनी के विकास के सभी प्रयासों को सयोग दे रही है विकास की सभी संभावनाओं को भी साकार कर रही है नेपाल में लुम्बिनी मुज्यम का निर्माण भी दोनों देशों के साजा सयोग का उदारण है और आज हमने लुम्बिनी बुद्धिस उनिवर्सिटी में डॉक्टर बाबा साब आमबेर कर चैर फ़र बुद्धिस स्टडिश स्थापित करने का भी निर्णा लिया साथियों भारत और नेपाल के अनेक तिर्थों ने सद्यों से सभ्यता, संस्कृती और ज्ञान की विशाल पनंपरा को गती दी है आज भी इन तिर्थों में पुरी दुनिया से लाखों सरत दारू हर साल आते हैं हमें भविश में अपने इन प्रयासों को और गती देनी होगी हमारी सरकारों ने भरवा और सौनौली में इंटिग्रेटर चेक पोस्ट बनाने जैसे फैसले भी लिये है इसका कान भी शुरू हो गया यह इस पोस्ट बनने के बाद बॉर्डर पर लोगों के आवागमन के जादा आसानी से नेपाल आ सकेंगे साथी इससे व्यापार और जरूरी चीज्जों के तांसपॉर्टेशन को भी गती मिलेगी भारत और नेपाल दोनों ही देशों के बीच मिलकर के काम करने के लिए ऐसी अपार संभावनाएं है हमारे इन प्रयासों का लाप दोनों देश के नागरिकों को मिलेगा साथियों भारत रण नेपाल बीच को संबंद हिमालय जस्ते अटल छे हिमालय जती के पुरानों छे हमें अपने इन स्वाभावित और नैसर की ग्रिस्तों को हिमालय जतनी ही नई उचाई भी देनी है खान पान गीत संगीत पर्वत योहार और रिती रिवाजों से लेकर पारिवारी संबंदों तक जिन रिस्तों को हमने हजारों सालों तक जीया है मुझे संतोष है कि इस दिशा में भारत नेपाल के साथ कंदे से कंधा मिला कर काम कर रहा है लुंबिनी बुद्धिष्ट उनिवर्सिटी कांठमंडू उनिवर्सिटी और त्रिभिवन उनिवर्सिटी में भारत का सहयोग और प्रयास इसके बड़े उदारन है मैं इस खेत्र में अपने आपसी सहयोग के विस्तार के लिए और भी कई बड़ी संभावनाएं देखता हूँ हम इन संभावनाओं को और भारत नेपाल के सपनों को साथ मिलकर साकार करेंगे हमारे सक्षम युवा सभलता के सिखर पर बढ़ते हुए पूरी दुनिया में बुद्ध की सिख्षाओं के संदेश वाहग बनेंगे साथियों भगवान बुद्ध का कथन है सुप्प बुद्धम प्रभजन्ति सदा गोतम सावका एसम दिवाच रतोच भावनाए रतो मनो अर्थात जो हमेशा मैत्री भावना में सद भावना में लगे रहते हैं गवतम के वे अनुआई हमेशा जागरत रहते हैं यानि वही बुद्ध के वास्तिविक अनुआई हैं इसी भाव को लेकर आज हमें पूरी मानोता के लिए काम करना है इसी भाव को लेकर हमें संसार में मैत्री भाव को मजबूत करना है भारत रण नेपाल बीच को मित्र ताले यस मानविय संकल पलाई पुरागर्ण यसे गरी मिलेर काम गरी हने कुरामा मलाई पुर्ण विश्वास्चर इसी भावना के साथ आप सभी को एक बार फिर से वैशाग पुर्णिवां की अनेक अनेक शुपकामना है नमो बुद्धायर नमो बुद्धायर नमो बुद्धायर धेरे धेरे धन्यवाद ग्यापन गरना चाहांचो महमहेम श्री नरेंद्र मोदी जुमा लुम्बिनी से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत और नेपाल दोनों ही देश के देशवासियों को संबोधित किया है और बुद्ध पूर्णिमा के मौके पर सभी को उन्होंने बधाई दी है साथ ही बुद्ध का जो जीवन रहा है उनके जो विचार रहे है उनका जिस तरह का आच्रन रहा है उसको लेकर जो लोग उनको फॉलो करते हैं उनके बारे में भी पीम मोदी बताते हैं अपने संबोधन में नजर आए